नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP TGT 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट एक में परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इसे पिछला प्रैक्टिस सेट एक सौ छियानवे तक देखना चाहते हैं वीडियो, तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, इसका नाम है UP TGT इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो पिछले एक सौ छियानवे प्रैक्टिस सेट भी आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें, सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की सरकार का उद्घाटन कहां पर किए थे? सिंगापुर में, कलकत्ता में, टोक्यो या रंगून? स्वतंत्र भारत की सरकार का उद्घाटन कहां पर किए थे? तो ये किए थे कहां पर? सिंगापुर में। तो सिंगापुर में इन्होंने जो है स्वाधीन भारत सरकार गठित की थी। अगर डेट पूछिएगा कब की थी, तो 31 अक्टूबर 1943 को, 31 अक्टूबर 1943 को। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित, इसमें पूछ रहा है कौन एक सही सुमेलित है। दिया है the Indian Opinion Annie Besant, the Indian Unrest Subhash Chandra Bose, Commonweal Mahatma Gandhi या Allan Octavian Hume, William Wedderburn. तो इसमें कौन सा एक सही सुमेलित है? तो डी वाला ऑप्शन आपका सही सुमेलित है, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम पर पुस्तक लिखा गया था ये विलियम वेडरबर्न के द्वारा। कॉमनवेल आपका ये एनी बेसेंट का है, ये वाला एनी बेसेंट का है। द इंडियन ओपिनियन ये महात्मा गांधी द्वारा लिखा गया था, ये तो ये सुमेलित नहीं है। इंडियन अनरेस्ट तो ये, ये लिखा गया था वैलेंटाइन सिराल के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया था। तीनों सुमेलित नहीं है, लास्ट वाला जो है आपका सही सुमेलित है, डी आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर तीन है, उन्नीस सौ उनतीस में All India Trade Union Congress में क्यों विभाजन हुआ जिससे एन एम जोशी को All India Trade Union Federation बनाने की आवश्यकता पड़ी? ऑप्शन देखिए दिया है, सदस्यता के मापदंड, यह संगठन के लिए सरकार अनुदान प्राप्त करने हेतु, यह संगठन को अंतर्राष्ट्रीय साम्यवादी आंदोलन में संयुक्त करने पर मतभेद हेतु, या नेहरू और जयप्रकाश नारायण के बीच व्यक्तिगत की कड़कड़ा टकराहट हेतु। तो इसमें आपका राइट आंसर सी वाला सही होगा, संगठन को अंतर्राष्ट्रीय साम्यवादी आंदोलन में संयुक्त करने पर मतभेद।
क्वेश्चन नंबर चार है, किसके सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया? तो कौन सा व्यक्ति था जिसने सुझाव दिया था कि भारत को, भारतीयों को जो साइमन कमीशन में नहीं रखा जाएगा? दिया है Lord Reading, Sir John Simon, Lord Chelmsford या लॉर्ड इरविन। तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, लॉर्ड इरविन। तो लॉर्ड इरविन के जो है सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया। क्वेश्चन नंबर पांच है, महात्मा गांधी के विषय में किस व्यक्ति ने यह विचार व्यक्त किया था कि आगामी पीढ़ियां शायद ही विश्वास करे कि ऐसा रक्त मांस का मानव कभी पृथ्वी पर अवतरित हुआ था? जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या अल्बर्ट आइंस्टीन। तो ये कथन किस किसका है कि आगामी पीढ़ियां शायद ही विश्वास करे कि ऐसा रक्त मांस का मानव कभी पृथ्वी पर अवतरित हुआ था? तो ये है कथन अल्बर्ट आइंस्टीन का। यानी पांचवा का राइट आंसर डी होगा, अल्बर्ट आइंस्टीन। क्वेश्चन नंबर छह है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संघ तथा राष्ट्रीय सम्मेलन दोनों की स्थापना की? भारतीय संघ तथा राष्ट्रीय संघ सम्मेलन दोनों की स्थापना की थी। सुरेंद्रनाथ बनर्जी तथा आनंद मोहन बोस या शिशिर कुमार बोस या मोतीलाल नेहरू या दादा भाई नौरोजी। इसमें आपका राइट आंसर ये सही होगा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी तथा आनंद मोहन बोस। क्वेश्चन नंबर सात है, अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा के लागू होने से पूरे भारत में मदद मिली। अंग्रेजी माध्यम से जो है शिक्षा के लागू होने से पूरे भारत में मदद मिली, ये पूछा जा रहा है किस रूप में मदद मिली थी। देखिए दिया है, भारत में अंग्रेजों को सर्वोच्च राजनीतिक शक्ति बनाने में या भारतीयों की सरकार में उच्च पद प्राप्त करने के योग्य बनाने में या अखिल भारतीय राष्ट्रीयता के विकास एवं प्रोत्साहन को बढ़ाने हेतु या भारतीयों को अपनी प्राचीन संस्कृति अलग करने में। इसका राइट आंसर इसमें होगा सी वाला ऑप्शन सही है, अखिल भारतीय राष्ट्रीयता के विकास एवं प्रोत्साहन को बढ़ाने हेतु। क्वेश्चन नंबर आठ है, जवाहरलाल नेहरू की विदेश नीति में सम्मिलित नहीं था। जवाहरलाल नेहरू की विदेश नीति में सम्मिलित नहीं था। प्रजाति भेदभाव की परिसमाप्ति, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग द्वारा शांति को बढ़ावा, पूंजीवादी एवं साम्यवादी व्यवस्थाओं को रोकना या उपनिवेशों की स्वतंत्रता। तो जवाहरलाल नेहरू की जो विदेश नीति थी सम्मिलित नहीं थी, ये पूछा जा रहा है इसमें। तो इसका राइट आंसर सी होगा, पूंजीवादी एवं साम्यवादी व्यवस्थाओं को रोकना। पूंजीवादी एवं साम्यवादी व्यवस्थाओं को रोकना।
क्वेश्चन नंबर नौ है, दयान प्रकाश पत्र संबंधित है। दयान प्रकाश पत्र पूछ रहा है, इसमें संबंधित है परमहंस मंडली से, गोपाल हरि देशमुख से, महादेव गोविंद रानाडे से या बी आर अंबेडकर से। तो दयान प्रकाश पत्र किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है परमहंस मंडली से। तो दयान प्रकाश देखिए महाराष्ट्र में स्थित एक परमहंस मंडली नामक समाज समाज सुधारक संस्था से प्रकाशित किया जाता था, ये पत्र है। क्वेश्चन नंबर दस है, उस आईसीएस अफसर का नाम इंगित कीजिए जो कम्युनिस्ट आंदोलन के लिए गुप्त रूप से काम करता था तथा जिसने भारत में अंग्रेजी साम्राज्य पर भीतरघात किया था। Michael Carrick, H V Kamath, John Anderson या रोनाल्ड जॉन्स्टन। तो कौन सा इसमें था? आई आईसीएस अफसर है, इसका नाम है, जो कम्युनिस्ट आंदोलन के लिए गुप्त रूप से काम करता था, जिसने भारत में अंग्रेजी साम्राज्य पर भीतरघात किया, अंग्रेजों को ही खिलाफ वो कार्य करता था कम्युनिस्ट आंदोलन में। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, एच वी कामत। उसका नाम था H V Kamath. Question number ग्यारह है, सामाजिक धार्मिक संगठन तत्वबोधिनी सभा का प्रारंभ किसने किया था? सामाजिक धार्मिक संगठन तत्वबोधिनी सभा का प्रारंभ किसने किया था? देवेंद्रनाथ टैगोर, राम मोहन राय, राधाकांत देव या द्वारकानाथ टैगोर। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा ए, देवेंद्रनाथ टैगोर। तत्वबोधिनी सभा का प्रारंभ किसने किया था? देवेंद्रनाथ टैगोर ने। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत में प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? भारत में प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? D K Karve, Annie Besant, Ramabai Ranade या हीराबाई टाटा। तो इसमें आपका राइट आंसर ये सही होगा, डी के कर्वे द्वारा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में से कौन भारत की प्रथम राष्ट्रीय समाचार एजेंसी थी? कौन जो है भारत की प्रथम राष्ट्रीय समाचार एजेंसी थी? दिया the Indian Review, the Free Press of India, the Associate Press of India या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा सी, इसमें the Associate Press of India.
क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्ट्रेशन सिद्धांत के प्रतिपादक थे। भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्ट्रेशन सिद्धांत के प्रतिपादक थे दिया सीबी वुड, मैकाले या जे मिल या कार्न वालिस। फिल्ट्रेशन सिद्धांत के प्रतिपादक थे जिनका नाम था Macaulay, Lord Macaulay. Question number पंद्रह है, औपनिवेशिक भारत के आर्थिक इतिहास को किसने चार चरणों में विभाजित किया? चार चरण है ये, व्यापारिक पूंजीवाद, मुक्त व्यापार पूंजीवाद, औद्योगिक पूंजीवाद, वित्तीय पूंजीवाद। तो ये किए थे। ऑप्शन देखे दिया है दादा भाई नौरोजी, आर सी दत्त, महादेव गोविंद रानाडे या कार्ल मार्क्स। इसमें आपका डी वाला आंसर आपका सही होगा, चार चरणों में विभाजित किया था कार्ल मार्क्स ने। क्वेश्चन नंबर सोलह है, उस विदेशी पत्रकार का नाम लिखिए जिसने धरसाना नमक वर्क सत्याग्रह के बारे में समाचार दिया था। Mark Tully, Webb Miller, Philip Spratt या फ्रांसिस लुई। इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, वेब मिलर था वो। अमेरिका का ये पत्रकार था और गांधी जी का एक प्रकार से मित्र भी था ये। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित राष्ट्रवादियों में से उनका नाम लिखिए जो योजनात्मक आर्थिक विकास के आधार पर राष्ट्र निर्माण के पक्षधर थे। वे एक अभियंता भी थे। कौन थे? दिया है बी के आर वी राव या के टी शाह या एम विश्वेश्वरैया या मेघनाथ साहा। तो इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, एम विश्वेश्वरैया। क्वेश्चन नंबर अठारह है, मानव के लिए एक धर्म, एक जाति और एक परमेश्वर का नारा किसने दिया था? ज्योतिबा फुले ने या बी आर अंबेडकर या विवेकानंद या श्री नारायण गुरु। इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, श्री नारायण गुरु ने। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? दिया द्वितीय पंचवर्षीय योजना का आरंभ उन्नीस सौ छप्पन में हुआ, ये तो सही है। इस योजना में बड़े पैमाने पर औद्योगिकरण पर जोर दिया गया, ये भी सही है। इसका लक्ष्य राष्ट्रीय आय से में पैंतीस परसेंट वृद्धि करना, यही वाला आपका गलत है। तो सी आपका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर बीस है और अंतिम क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में किसने निम्नलिखित विचार व्यक्त किया? मेरठ का विद्रोह गर्मी की आंधी की भांति अचानक एवं अल्पकालिक था, ये किसका विचार था? दिया है R C Majumdar, S N Sen, B D Savarkar या एस बी चौधरी। इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, एस एन सेन का विचार था। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।